वैसे तो किसी भूठका आना अच्छा नहीं है हम वर्तमान में रहते हैं, हमें भविश्य की ओर देखना है विज्ञान और टेक्नलोजी की सहायता से मनुष्य ने भावतिक सुख सुविधाओं से युक्त संसार का निर्मान करने में सफलता पाई है लेकिन क्या भावतिक संब्रधी में सुख है या सुख की खोज अपने भीतर करना पड़ेगी पैसे से दवा खरीदी जा सकती है, स्वास्थ नहीं खरीदा जा सकता भूजी से वैभव और विनास की साधन उपलद कराई जा सकती है लेकिन अगर मन में पीड़ा है, अंतक करन में बेचैनी है तो कुवेर की संपत्ती भी मनुष को सुख का संतोष का अनुभव नहीं दे सकती जिस विज्ञान और टेक्नलोजी ने इतनी प्रगति किया है अभी श्री प्रेम चंदाथ उसका वर्णन कर रहे थे, मैं उसको दोराना नहीं चाहता अब टेलीग्राम का दमाना नहीं है, टेलीफोन का दमाना है हम कुछी दिनों में विश्व की परिक्रमा कर सकते हैं हमने स्मॉल वक्स को जीत लिया है, टुबर्कॉलोसिस पर विजय प्रात्त की है मनुष्य ने चंद्रमा पर अपने चरण चन्नंकित कर दिया है लेकिन मनुष्य चंद्रमा तक पहुँच गया है इस धर्ती पर उसको किस तरह से जिन्दा रहना चाहिए ये नहीं सीख पाया है हम पक्षी की तरह से आकाश में उड़ सकते हैं हम मचली की तरह से सागर में तैर सकते हैं मगर हम इंसान की तरह से धर्टी पर नहीं चल सकते जिन्दा नहीं है ये शिक्षा कहां मिलेगी ये सौशकार कहां प्राप्त होगा विज्ञान अगर जीवन को सुखमे बना सकता है तो विज्ञान एटम बम का निर्मान भी कर सकता है और अगर वो एटम बम गलत राजनी ति दिखने ताके हाथ में पढ़ जाएगा तो विनाश भी कर सकता है और आज तो संसार अंवस्तरों के धेर पर बैठा है कभी कभी मैं सोचता हूं कि हम अच्छी दुनिया की कल्प ना करें बैटर वर्ल्ड या ये चिन्ता करें कि ये दुनिया बचेगी कि नहीं बचेगी प अच्छी ये विज्ञान का उपयोग कैसा होता है आग से खाना भी पकाया जा सकता है आग से घर को भी जलाया जा सकता है अब हमारी बुद्धी निरमार की बुद्धी हो विनाश की नहीं और ये थीम है आज का देपरोश शुड़ बी कुरियेटिव नट पॉजिटिव नट निगेटिव मगर ये सीख कहां से मिलेगी ये शुक्षा कहां से मिलेगी इसके लिए माउंट अबु आना पड़ेगा